हालेलुया। आ, कितने लोगों को विश्वास है कि आज परमेश्वर फिर से एक बार आपसे बात करेगा? हालेलुया। और मैंने क्रिसमस के दिन ही आपको मैंने बताया था कि परमेश्वर के वचन की इज्जत करना बहुत ज़रूरी है। हालेलुया। कोई भी मीटिंग में दो चीज़ बहुत ज़रूरी होती है, एक वर्शिप और दूसरा वर्ड, जो परमेश्वर का जो वचन है और प्रभु की जो आराधना है। अगर किसी मीटिंग में ये दो चीज़ ना हो, है ना, तो वो मीटिंग मीटिंग नहीं है। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. दो चीज़ हमेशा कोई भी प्रार्थना में अगर आप जाते हो, ये दो चीज़ बहुत मायने रखती है। एक परमेश्वर की आराधना और दूसरा परमेश्वर का वचन। और जब आराधना होती है तो हमने सच में आत्मा और सच्चाई से प्रभु की आराधना करना चाहिए। और जब वचन की बारी आती है तो हमने परमेश्वर के वचन को बड़े भय के साथ, बड़े आदर के साथ, बड़े सम्मान के साथ उसको सुनना चाहिए। Hallelujah, hallelujah. आप लोग हालेलुया बोलने के लिए क्यों इतना डरते हैं मुझे नहीं पता। हालेलुया। कोई तो यहाँ पंजाब का है, अभी सब लोग पंजाब के हैं क्योंकि पंजाबी लोग बहुत जोर से और बहुत देर तक बोलते हैं। आपको पता है जब आप ये दुनिया छोड़ के ऊपर जाओगे तो जो आप नहीं बोलना चाहते हो यही आपको रात दिन बोलना पड़ेगा। इसके लिए यहीं से आप प्रैक्टिस करें। हालेलुया। और आज है ना प्रभु हमसे बातें करने वाला है, जो हमारे सामने एक नया साल आ रहा आने वाला है और आप लोग बहुत धन्य हैं। हालेलुया। है ना, ये साल ख़त्म होने आया और आपको पता है आज सभी लोग हम चाहें शांत हो जाएं, सभी बच्चे लोग शांत हो जाएं, बड़े लोग भी शांत हो जाएं। जिसको भी चिल्लाना है मीटिंग ख़त्म होने के बाद मुझे बाहर मिलो, आप भी चिल्लाओ, हम भी चिल्लाएंगे, जी भर के शोर मचाएंगे, लेकिन अभी शांत रहे। हालेलुया। है ना, ये साल ख़त्म होने आया और आपको पता है कि इसी साल में न जाने कितने लोग ख़त्म हो गए। हालेलुया। लेकिन आप रह गए। मैंने कहा आप रह गए।
हालेलुया। bible में लिखा है, यीशु मसीह से कहा गया कि प्रभु यीशु एक आदमी था, उसने शादी किया और फिर उसको बच्चा नहीं हुआ, तो वो मरने के पहले अपनी बीबी को, अपनी वाइफ को अपने भाई को दे गया। हालेलुया। कि मेरे भाई तू इसे शादी कर लेना और अपना जो वंश है उसको बढ़ा लेना। फिर लिखा है कि दूसरा भाई भी मर गया और मरने के पहले उसने उसी औरत को अपने तीसरे भाई को दे गया और तीसरे को भी संतान नहीं हुई, वो भी मर गया। मरने के पहले वो चौथे वाले को दे गया। चौथे वाले के साथ भी ऐसा ही हुआ कि चौथा वाला मर गया, मरने के पहले पांचवें वाले को देकर गया। पांचवें वाले के साथ भी ऐसे ही हुआ कि वो भी मर गया, लेकिन मरने के पहले उस और अपनी औरत को छठे छठे वाले को देकर गया। और छठे वाले के साथ भी ऐसा ही हुआ कि वो भी मर गया और मरने के पहले वो सातवें वाले को देकर गया। और आपको बता दूं, वो सातवां भाई भी मर गया। हालेलुया, हालेलुया। औलाद नहीं हुई, औलाद है ना। अब बड़े बड़े सोचने वाली बात है। फिर यीशु मसीह से कहा गया कि जब मर के जी उठना होगा तो वो अकेली औरत सातों भाई में से किसकी बीवी होगी, क्योंकि उसकी सातों से शादी हुई। हालेलुया। लेकिन ये औरत इतनी महान थी, इतनी ग्रेट थी कि सातों भाई टपक गए, ये जिंदी रह गई। विश्वास करते आप? एक कहावत सुनी, husband is a head but woman is a great. आदमी अधिकारी है लेकिन औरत बहुत भारी है। हालेलुया। सो मैं कहना ये चाहता हूं कि वो सातों भाई मर गए लेकिन वो औरत नहीं मरी। वैसे ही 2019 खत्म होने आया, न जाने आपके जान पहचान के, आपके ही रिश्तेदारी में न जाने कितने लोग इसी साल में ख़त्म हो गए, लेकिन उस औरत के जैसे वो आप लोग हैं कि अभी भी नहीं मरे।
हालेलुया। बाजू को बोलो, I am a great, मैं महान हूं, अभी भी जिंदा हूं। Hallelujah, hallelujah. सो क्यों ना हम परमेश्वर के वचनों में जाए और कुछ नए साल के लिए आपके लिए है ना भविष्यवाणी का जो है वचन भी होगा और आज पश्चाताप की प्रार्थना भी होगी। फिर आपके ऊपर से सारे श्राप, गालियाँ, बदुआएं जो भी साल भर में लोगों ने आपको दिया है वो भी तोड़ा जाएगा। और जिनको साल भर में बुरे बुरे सपने आए वो भी तोड़े जाएंगे और दुष्ट आत्माओं का जो प्रभाव है वो भी तोड़ा जाएगा और आपके ऊपर आशीषों को बोला जाएगा। हालेलुया। और आखिरी में जो चीज़ ये होगी कि आप इस हॉल से निकलने के पहले या निकलने के बाद, ये घर जाने के पहले आप एक दूसरे को मिलकर सबके साथ अपना रिश्ता आप सही कर लेना। हालेलुया। कोई गुस्सा, कोई नाराज़गी, कोई चोट नए साल के लिए बचा के नहीं रखना बच्चा। हालेलुया। बहुत अच्छे बच्चे। हालेलुया। अब मैं सीरियसली मैं वचनों में जाना चाहता हूं और मैं आपसे कुछ बातें करना चाहता हूं। हालेलुया। क्या कोई पढ़ सकता है परमेश्वर के वचन को? योएल की पुस्तक दूसरा अध्याय का 26। ये आपके आने वाले नए साल के लिए एक भविष्यवाणी का वचन है। और जो भी हम यहाँ से अच्छी बातें कहेंगे आपने उसको स्वीकार करना है यस और आमीन बोलकर, तो आपके साथ वैसा ही होगा। अगर आप यस और आमीन नहीं बोलेंगे तो जैसे ये साल में आपकी ज़िंदगी बीती, अगले साल में भी वैसे ही बीतेगी। फिर उसके लिए आप मुझे कुछ मत कहना। योएल की पुस्तक में दूसरा अध्याय का 26,
तुम पेट भर खाओगे और तृप्त होंगे और
तुम पेट भर खाओगे
और तृप्त होंगे और अपने परमेश्वर यहोवा के नाम की स्तुति करोगे,
और तृप्त होंगे और अपने परमेश्वर के नाम की स्तुति करोगे,
जिसने तुम्हारे लिए आश्चर्य के काम किए हैं।
जिसने तुम्हारे लिए आश्चर्य कर्म किए हैं।
मेरी प्रजा की आशा फिर कभी न टूटेगी।
मेरी प्रजा की आशा फिर कभी ना टूटेगी। नए साल में आप सब लोग पेट भर खाओगे।
कुछ लोग सोच रहे क्या ये साल में हमने पेट भर नहीं खाया? मैंने तो ये साल में भी पेट भर खाया, दिल भर के नहीं खाया। नए साल में आप पेट भर के भी खाओगे और दिल भर के भी खाओगे। Hallelujah, hallelujah. पर वो नहीं खाओगे जो तुम खाने की सोच रहे हो। परमेश्वर कुछ तुम्हें अद्भुत खिलाने वाला है। हालेलुया। सो नए साल में तुम पेट भर खाओगे और तुम तृप्त हो जाओगे और तुम परमेश्वर की स्तुति करोगे। हालेलुया। और तुम्हारी आशा फिर कभी ना टूटेगी। हालेलुया। हो सकता है इस साल में तुम्हारा परिवार टूटा, तुम्हारा दिल टूटा, बहुत कुछ आपने खोया होगा, बहुत सारी बातों के लिए आपने रोया होगा, लेकिन आने वाला जो नया साल है वो ऐसा साल होगा कि जिसमें परमेश्वर आपको तृप्त करने वाला है। और वो इतना आपको तृप्त करेगा कि आप परमेश्वर की अद्भुत रीति से उसकी स्तुति करेंगे। Hallelujah, hallelujah. और नए साल में अब तुम्हारी आशा नहीं टूटेगी, क्योंकि नए साल में तुम्हारी आशा जो है वो पूरी की जाएगी। Hallelujah, hallelujah. और उसी योएल की पुस्तक में दूसरा अध्याय का 28 से 29 को ही पढ़े।
उन दिनों के बाद मैं सब प्राणियों पर अपना आत्मा उंडेलूँगा और तुम्हारे बेटे बेटियाँ भविष्यवाणी करेंगी और तुम्हारे पुरनिये स्वप्न देखेंगे और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे। तुम्हारे दास और दासियों पर भी मैं उन दिनों में अपना आत्मा उंडेलूँगा।
हालेलुया। मेरे प्यारो, ऐसा समय आ रहा है कि परमेश्वर जो है उसके पवित्र आत्मा को वो आप पर, आपके बच्चों पर, हालेलुया, वो बुजुर्गों पर, जवानों पर, आपके घर के नौकर नौकरानी पर भी परमेश्वर उसके आत्मा को उंडेलने वाला है। हालेलुया। और जब उसका आत्मा वो उंडेलेगा तो भला ये होगा कि आप उस समय तैयार रहे कि जब वो उसके आत्मा को उंडेलेगा तो आप उस आत्मा से भरे। हालेलुया। कुछ अद्भुत रीति से, कुछ नई रीति से परमेश्वर करने वाला है कि उसके आत्मा से वो हर एक व्यक्ति को भरना चाहता, हर एक व्यक्ति को। वो नहीं चाहता कि कोई भी ऐसा व्यक्ति हो कि जो उसके आत्मा से ना भरा हो। Hallelujah, hallelujah. पेट सबका भरा रहता है, लेकिन पवित्र आत्मा से भरे हुए लोग आज बहुत कम लोग हैं। पवित्र आत्मा को पाना एक अलग बात है, लेकिन पवित्र आत्मा से भर जाना एक अलग बात है। Hallelujah, hallelujah. आपको पता है कि यीशु मसीह जब बपतिस्मा लेकर वो पानी के बाहर आया तो उसके ऊपर पवित्र आत्मा कबूतर की नाई उतरा। हालेलुया। वहाँ पे यीशु मसीह ने पवित्र आत्मा को पाया, लेकिन जब यीशु मसीह 40 दिन के उपवास और प्रार्थना में गया, उसके बाद जब लौटा तो लिखा है कि वो आत्मा से, उसके सामर्थ्य से भर कर लौटा। Hallelujah, hallelujah. कलीसिया, हो सकता हम सब ने पवित्र आत्मा पाया होगा, लेकिन अब एक ऐसा समय आ रहा है कि परमेश्वर उसके आत्मा से परिपूर्ण करना चाहता है। परमेश्वर उसके आत्मा की सामर्थ्य से आपको भरना चाहता है, क्योंकि जब तक आप पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से भरोगे नहीं, आप प्रभु के लिए कुछ नहीं कर सकते। हालेलुया। कई लोग कहते हैं मैं प्रभु के लिए बहुत कुछ करना चाहता हूं, करना चाहता हूं, लेकिन मैं नहीं कर पाता। मैं एक बात आपको बता देना चाहता हूं, आपको पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से भरने की ज़रूरत है, और उस सामर्थ्य से भरने के लिए आपको प्रार्थना में बैठने की बड़ी ज़रूरत है। आपको उपवास में जाने की ज़रूरत है। सोचने से कुछ भी नहीं होता। बहुत सारे लोग सोच सोच के मर गए। हालेलुया। सपने सजाना बड़ा आसान है, लेकिन सपनों को साकार करना आसान नहीं है। सपने तो घर बैठे हम सजा सकते हैं, लेकिन घर बैठे सपने कभी साकार नहीं होते। Hallelujah, hallelujah. सो पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से भरने के लिए आपको परमेश्वर के साथ काफ़ी समय बिताना पड़ेगा। आपको परमेश्वर के वचनों के साथ काफ़ी समय बिताना पड़ेगा। आपको उपवास में जाना पड़ेगा, तब जाके आप परमेश्वर के सामर्थ्य से भरोगे। और जब तक हम परमेश्वर के सामर्थ्य से नहीं भरेंगे, तब तक हम प्रभु के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। Hallelujah, hallelujah. और कलीसिया, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जो आने वाला जो साल है, है ना, तुम्हारे लिए एक ऐसा मौका है कि आने वाले साल में आप परमेश्वर के लिए जो कर सकते हो वो आप करो, क्योंकि अब ऐसा समय आ गया है, इस जिंदगी का भरोसा ही नहीं रहा। मैं फिर से कहना चाहता हूं, अब ऐसा समय आ रहा है, जिंदगी का भरोसा ही नहीं। इस दुनिया में कब क्या होगा पता नहीं, कानून कायदे कैसे होंगे पता नहीं, देश की हालात क्या होगी हमें पता नहीं। Hallelujah, hallelujah. चले तो आए तुम्हें जहां में खुदा के लाने से, पर अब तक तुमने क्या किया है खुदा के बताने से।
प्रभु ने हमें जिंदगी दी, हम इस दुनिया में आ गए, लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि जिसने हमें जिंदगी दी, ये जिंदगी हमने उसके लिए अभी तक नहीं जी। बड़े अफसोस की बात है। हालेलुया। कोई हमें आठ हज़ार दस हज़ार पगार देता है तो हम महीने में पच्चीस दिन छब्बीस दिन उसके पास जाकर दस दस घंटा खटते रहते हैं, क्योंकि कोई हमें आठ दस हज़ार बारह हज़ार पंद्रह हज़ार हमें कोई पगार दे रहा है तो लोग विरार तक चले जाते हैं, लोग चर्च गेट तक चले जाते हैं, लोग न जाने कहाँ कहाँ चले जाते हैं सिर्फ इस पैसे को कमाने के लिए। हालेलुया। और किसी ने कहा पैसा पैसा कमाऊं कैसा, मरने के बाद ले जाऊं कैसा। हालेलुया। आदमी जब जिंदा रहता है तो पैसा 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 करते रहता है कि क्या करूं, कैसे करूं, पैसा बटोर लूं। और जब कमा भी लेता है, अचानक आधी रात को मर जाता है, उसका पैसा यहीं पड़ा रहता है। जब तक आपके पास होंगे पैसे तब तक लोग कहेंगे आप हैं कैसे। एक बार ख़त्म हो जाएंगे तुम्हारे पैसे तो बगल से निकल जाएंगे ऐसे, पता भी नहीं चलेगा कैसे। Hallelujah, hallelujah. कभी किसी की कफन में जेब नहीं होता, मर जाने के बाद यारो कोई औरंगजेब नहीं होता। Hallelujah, hallelujah. मरने के बाद बादशाह बनने की सोचना भी नहीं, क्योंकि मरने के बाद तो वो जो असली बादशाह है जो हमारा न्याय करेगा। Hallelujah, hallelujah. भले ज़िंदगी में पैसे कमाओ लेकिन दिल खुदा से लगाओ। बाजू वाले को बोलो पैसा भले कमाओ लेकिन दिल खुदा से लगाओ। जिंदगी भर मोहब्बत में हमने धोखा कभी खाया ही नहीं, जिंदगी भर मोहब्बत में हमने धोखा कभी खाया ही नहीं। अरे ये दिल खुदा के सिवा किसी और से लगाया ही नहीं। कई लोग दौलत से दिल लगाते हैं, धोखा खाते हैं। कई लोग औरत से दिल लगाते हैं, धोखा खाते हैं। कई लोग दुनिया की चीज़ों से, दुनिया की खूबसूरती से, ऐशो आराम से दिल लगाते हैं और हमेशा धोखा खाते हैं। हालेलुया। मेरे प्यारो, ये ज़िंदगी बड़ी छोटी है, आधी तो बीत गई है, आधी जो है वो भी बीत जाएगी। हमेशा मैं लोगों से कहता हूँ, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, कब ये सांसें रुक जाए, कब जनाजा उठ जाए, हमें पता नहीं।
हालेलुया। ये ज़िंदगी हमें वापस नहीं मिलेगी और हम इस दुनिया में वापस नहीं आने वाले हैं। इसलिए जो भी तुम प्रभु के लिए कर सकते हो वो करो। जैसे भी प्रभु के लिए अच्छी ज़िंदगी जी सकते हो जी लो। Hallelujah, hallelujah. हमेशा बस मेरी ये कोशिश रहती है, मुझे पता है मैं इस दुनिया में वापस नहीं आऊँगा, मुझे ये ज़िंदगी वापस नहीं मिलेगी, इसलिए मैं इस ज़िंदगी को बर्बाद नहीं करना चाहता। मैं मेरी ज़िंदगी मेरे परमेश्वर के लिए जीना चाहता। मैंने कहा परमेश्वर मेरे बच्चों को मैं इस, इसलिए नहीं पाल रहा हूँ कि उनकी कमाई खाऊं, मैं मेरे बच्चों को सिर्फ इसलिए पाल रहा हूँ कि बस उनकी ज़िंदगी तेरे काम आए, बस। Hallelujah, hallelujah. और अगर आपकी ज़िंदगी ज़िंदगी देने वाले के काम नहीं आई तो ऐसी ज़िंदगी पर धिक्कार और लानत है। Hallelujah, hallelujah. जब परमेश्वर न्याय करेगा तो हमारा पैसा बचाएगा नहीं। जब परमेश्वर न्याय करेगा तो हमारा ज्ञान हमें बचाने वाला नहीं है। जब परमेश्वर न्याय करेगा तो हमारे यार दोस्त हमें बचाएँगे नहीं। जब परमेश्वर न्याय करेगा तो हमारी प्रॉपर्टी हमें बचाएगी नहीं। ना ही कोई आपका घर का व्यक्ति, आपका कोई अजीज प्यारा आपको नहीं बचाएगा। इसलिए जिंदगी में परमेश्वर का भय मानो। हालेलुया। और जीवन पवित्र जीवन जियो, प्रभु की आज्ञा पे चलो, उसके वचनों का पालन करो, परमेश्वर से प्यार करो, उसकी सेवा करो। यही जिंदगी है और इसके सिवा कुछ भी जिंदगी नहीं है। Hallelujah, hallelujah. जो कुछ भी आप जिंदगी में करते हो दस बार सोच लो कि ये करके लास्ट में मुझे मिलेगा क्या। Hallelujah, hallelujah. bible में याकूब नाम का एक व्यक्ति था, उसने 20 साल लाबान के यहाँ भेड़ चराया। कितना? 20 साल याकूब ने लाबान के यहाँ भेड़ चराया। आप में से कई लोग इन बातों को जानते हैं क्योंकि हमने पहले भी आपसे प्रचार किया है, लेकिन आज प्रभु इस साल में हमसे कुछ बात करना चाहता है। याकूब ने उसकी जिंदगी में लाबान के यहाँ 20 साल भेड़ चराई। कितना? 20 साल। आपको पता है ना भेड़ बकरी 20 साल चराए। कितना? 20 साल। उसमें से 14 साल उसने वहाँ भेड़ बकरी क्यों चराया पता है? सिर्फ दो लड़कियों के लिए, एक राहेल और एक लिया। 14 साल भेड़ बकरी चरा के इन दो लड़कियों को अपनी जिंदगी में लिया, राहेल और लिया। आप सोच सकते हो आप सोच सकते हो, चौदह साल उसने भेड़ चराया, बकरी चराया। क्यों पता है? उसको वो दो लड़कियाँ चाहिए थी उनसे शादी करने के लिए। वो दो लड़कियाँ उसको बहुत पसंद थी। और लाबान ने कहा, अगर मेरी दोनों बेटियाँ तुझे चाहिए तो चौदह साल तुझे मेरे यहाँ नौकरी करना पड़ेगा। सो चौदह साल उसने भेड़ चराया सिर्फ दो लड़कियों को पाने के लिए। कई लोगों ने अपनी जिंदगियाँ गंवा दी पैसे कमाने में। कई लोगों ने अपनी जिंदगियाँ गंवा दी लड़की और लड़के के चक्कर में। कई लोगों ने अपनी जिंदगी गंवा दी सिर्फ अपनी खुशियाँ, अपने सपने, अपने अरमान को पूरा करने में। लेकिन लोग भूल गए, जिंदगी तो मुझे खुदा ने दी थी, ना कि किसी औरत ने मुझे ज़िंदगी दी, ना ही दुनिया की दौलत ने मुझे ज़िंदगी दी, ना ही मेरे अपनों ने मुझे ज़िंदगी दी, ना ही मुझे गैरों ने ज़िंदगी दी। ये ज़िंदगी तो मुझे खुदा ने दी थी और मेरी ज़िंदगी में खुदा के लिए ना जिया। और मर जाने के बाद पछता के कुछ फ़ायदा भी नहीं है। हालेलुया। अगर सुधरना है तो जीते जी सुधर जाओ, मरने के बाद सुधरने का मौका नहीं मिलता। हालेलुया। मरने के बाद सुधरने का मौका नहीं मिलता। आज वक्त है आपके पास, आज आप अपने आप को सुधार सकते हैं, बदल सकते हैं। उद्धार तो हम सबका हो गया है, हम सबका उद्धार हो गया है, लेकिन सुधार होना बाकी है। बहुत सारी कलीसियाओं में हम जाते हैं, हम देखते हैं लोगों का उद्धार हो गया है, लेकिन लोगों के जीवन में अभी तक सुधार हुआ नहीं है। Hallelujah, hallelujah. सुधार आपके जीवन में लाना है, सुधार आपके परिवार में लाना है, सुधार आपकी सेवकाई में लाना है। जो कुछ भी तुम करते हो उसमें सुधार लाना है। अगर गलत करके पैसे कमाते हो तो सुधार लेकर आओ, सही तरीके से पैसे कमाओ। हालेलुया। अगर आप झूठ बोलकर, ईमान बेचकर, तीन का तेरह घपला घोटाला करके पैसे कमाते हो तो उसमें सुधार लेकर आओ। हालेलुया। अगर आप पाप की जिंदगी जी रहे तो आपको सुधार लाना, आपको पवित्र जीवन जीना बड़ा जरूरी है। हालेलुया। आज दुनिया रंगीन होती चली जा रही है और लोग भी बड़े रंगीन मिजाज के होते ही चले जा रहे हैं, लेकिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि मेरी ज़िंदगी का वक्त बीता चला जा रहा है। अगर मैं अचानक मर गया तो मैं कहाँ जाऊँगा?
अगर मैं आपको पूछूं कि अगर आप अचानक से मर गए तो आप कहाँ जाएंगे, तो आप क्या जवाब देंगे? देने के पहले सोच लो थोड़ा सा, आधा सेकेंड, आधा मिनट सोचो और सिर्फ सोचो कि अगर आज रात आप मरते हो, क्या वाकई में आप स्वर्ग जाएंगे? क्योंकि हमारा सोचना, हमारा बोलना हमें स्वर्ग कभी नहीं लेके जाएगा। Hallelujah, hallelujah. जब एक व्यक्ति आकर यीशु मसीह से कहता है कि यीशु मसीह, स्वर्ग जाने के लिए, अनंत काल का जीवन पाने के लिए मैं क्या करूं? यीशु ने कहा, झूठ नहीं, चोरी नहीं, व्यभिचार नहीं, माता पिता का आदर करना। उसने कहा, ये सब तो मैं बचपन से करता हूं, अब मुझ में क्या कमी है? यीशु ने कहा, जा, तेरा सारा धन सब कुछ बेचकर गरीबों को दे दे और मेरे पीछे हो ले। वो व्यक्ति मुंह लटका कर चला गया। बड़े अफसोस की बात है कि ये व्यक्ति स्वर्ग के परमेश्वर के करीब आकर भी उसने स्वर्ग को खो दिया। हम सब यीशु मसीह को जानते हैं, यीशु मसीह को मानते हैं कि यीशु ही स्वर्ग जाने का एक रास्ता है, यीशु ही अनंत काल का जीवन है, यीशु ही जिंदा सच्चा प्रभु है। और आज वो यीशु किधर है? हमारे अंदर है। वो यीशु किधर है आज? हमारे अंदर है, लेकिन हम खुद दुनियादारी के अंदर हैं। एक दिन यीशु कहेगा, मैं तो तुम्हारे अंदर था, लेकिन तुम तो दुनियादारी के अंदर थे, तुम तो पाप और बुराई के अंदर थे। कहने के लिए हम विश्वासी कहलाते हैं, लेकिन कई लोग की जिंदगियां जो है आदिवासी की होती है। Hallelujah, hallelujah. मेरे प्यारों, जब परमेश्वर न्याय करेगा तब वक्त बताएगा कौन जन्नत जाता है और कौन दोज़ख में जाता है। ये तो वक्त आने पे मालूम पड़ेगा। अभी अगर मैं पूछूं तो सब लोग हाथ उठाएंगे कि मैं तो स्वर्ग जाऊंगा, मैं तो स्वर्ग जाऊंगा। अगर मैं पूछूं तो आप सब लोग ऐसे ही बोलेंगे। लेकिन हम गुमराह हो चुके हैं। हम में से कईयों को यह खबर भी नहीं है कि मैं अगर आज रात मरता हूं तो मैं नरक में जाऊंगा, क्योंकि मेरी ज़िंदगी कुछ ऐसी है, मेरी चाल कुछ ऐसी है कि मैं स्वर्ग नहीं जा सकता। वो आपकी अंतरात्मा आपको बताती है। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. किसी ने कहा, जानवर टेढ़ा होता है लेकिन सीधा चलता है, इंसान सीधा होता है लेकिन चाल टेढ़ी चलता है।
हेलो, सो रहे हैं क्या? एसी में नींद आ रही है क्या? जिसको भी आ रही बोलो हालेलुया। सोते रहो। याकूब ने 20 साल भेड़ चराया, 14 साल उसने उसकी जिंदगी निकाल दी। ध्यान से सुनो, वो जो जिस भेड़शाला में वो भेड़ चराता था वो एक कलीसिया थी। क्या थी? जिस भेड़शाला में वो भेड़ चराता था वो उसके लिए कलीसिया थी, और उसने उस कलीसिया में 14 साल निकाला सिर्फ दो लड़की के लिए, जीवन साथी पाने के लिए। कई लोग प्रभु में कलीसिया में दस दस पंद्रह पंद्रह साल से हैं, उनका 15 साल बीत गया। किस लिए? नौकरी के लिए। एक अच्छा नौकरी चाहिए। जब मैं नया नया प्रभु यीशु में आया था, 9 साल में प्रार्थना में आया। कितना? 9 साल। क्या चाहिए था? एक परमानेंट नौकरी। कई लोग नौकरी के लिए आते हैं, कई लोग छोकरी के लिए आते हैं और कहते हैं प्रभु में मुझे 10 साल हो गया, मैं 15 साल से प्रभु में हूँ। मेरा एक ही सवाल है, जितने भी साल से हम प्रभु में हैं, अभी तक परमेश्वर के लिए आपने क्या किया है? क्या कुछ पेश कर सकते हैं? कुछ फ्रूट है आपके सामने? कोई ऐसा परमेश्वर के लिए किया हुआ फल जो आपने लाया है, क्या आप बता सकते हैं? हाँ, लोगों की जिंदगी चली खत्म होती जा रही है। Hallelujah, hallelujah. दो जन थे धरती पे, मर गए। मरने के बाद स्वर्ग में चले गए। जाने के बाद आपस में पूछ रहे, भाई साहब आप कैसे मरे? वो बोलता मैं सोच सोच के मरा। उसने कहा भाई साहब आप कैसे मरे? उसने कहा मैं ना ठंड के मारे मर गया। दोनों को समझ में नहीं आ रहा कि ये सोच के कैसे मरा और ये ठंड के मारे कैसे मरा। इसने इसको वापस पूछा, भाई साहब सच में आप सोच सोच के मरे? वो बोलता हाँ भाई साहब मैं सच बोल रहा हूँ, माँ कसम मैं सोच सोच के मरा। बोलता जरा बताओ आप सोच सोच के कैसे मरे? उसने कहा जब मैं धरती पे था तो एक दिन मेरे घर से मैं निकल के जा रहा था और पीछे से मेरे घर में कोई घुस गया, तो मुझे ऐसा लगा कि कोई तो मेरे घर के अंदर घुस गया, और मैं वापस मेरे घर के अंदर आया और मैं ढूँढने लगा उस व्यक्ति को कि वो व्यक्ति कहाँ गया, कहाँ गया। मैं ढूंढ ढूंढ के थक गया, वो व्यक्ति मुझे नहीं मिला। वो कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, ये सोच सोच के, सोच सोच के, सोच सोच के मैं मर गया। बोलता अच्छा मेरा छोड़ो, आप बताओ आप ठंड के मारे कैसे मरे? उसने कहा मैं उसी घर में फ्रिज में था।
आपको हँसी आ रही लेकिन अभी आपकी हँसी निकल जाएगी। एक जन मर गए ठंड के मारे, एक जन मर गए सोच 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 के। कुछ लोगों की ज़िंदगी खा खा के ख़त्म हो रही है, कुछ की ज़िंदगियां पैसे कमा कमा के, कुछ लोग पी पी के ज़िंदगी ख़त्म कर रहे और कुछ लोग अय्याशी मजा मस्ती करते करते उनकी ज़िंदगियां ख़त्म हो रही है। आप कैसे मरना चाहते हो? ज़िंदगी तो ख़त्म मेरी भी होगी, आपकी भी होगी, मरूंगा मैं भी, मरेंगे आप भी, लेकिन मरने के पहले आप क्या करके मरना चाहते हैं? बहुत कम लोग हैं प्रभु में, बेशुमार लोग हैं, लेकिन प्रभु के लिए जीने वाले लोग, प्रभु के लिए बलिदान करने वाले लोग, परमेश्वर का पीछा करने वाले लोग बहुत कम लोग हैं। प्रभु प्रभु बहुत लोग करते हैं, लेकिन प्रभु से सच्चा प्यार बहुत कम लोग करते हैं। bible बहुत लोग पढ़ते हैं, लेकिन bible पर चलते बहुत कम लोग हैं। हेलो, हाँ, कलीसिया में खाना खाने वाले बहुत है, उपवास करने वाले बहुत कम रहते। क्रिसमस को देखा क्या भीड़ लगी थी? हाँ, सब खाओ पियाओ लोग निकल गए, आप ही असली लोग हैं। और इसके लिए आज आपको क्रिसमस से भी अच्छा खिला के भेजेंगे। जो अच्छा दाखरस है हम भी लास्ट में बचा के रखते हैं। आज आप सबके लिए बिरयानी मंगाया है, वेज है, नॉन वेज नहीं। अभी खाने को नहीं जाना क्योंकि नहीं देंगे आपको। Hallelujah, hallelujah. सो मेरे प्यारो, याकूब ने चौदह साल बर्बाद कर दिया दो लड़कियों के चक्कर में। सिर्फ छह साल उसने ईमानदारी से भेड़ चराई। आप प्रभु में पंद्रह साल बीस साल रहकर मर गए, न्याय के टाइम कितना साल निकलेगा कि आपने बड़ी ईमानदारी से, बड़ी पवित्रता से, बड़ी शुद्धता के साथ आपने प्रभु के लिए जीवन जिया। किसी ने कहा कि अगर आज आपको पता चल जाए, अगर आपको आज पता चल जाए कि आप कल मरने वाले हैं शाम को छह बजे, अगर आज आपको पता चल जाए कि आप कल शाम को छः बजे मरने वाले हैं तो आप क्या करेंगे? खूब टीवी देख लेता हूँ, सबको फ़ोन घुमा के बात कर लेता हूँ, व्हाट्सएप फेसबुक खूब यूज़ कर लेता हूँ, आ? और नरीमन पॉइंट, जुहू चौपाटी सब घूम लेता हूँ, हाँ, फोटोग्राफर को बुलवाता हूँ, बहुत सारा फोटो खींच लेता हूँ, खिंचवा लेता हूँ। आप ये करेंगे या आप अपने पाप का पश्चाताप करने लगेंगे? हाँ, अपने मन को, दिल को साफ करने लगेंगे, अपनी चाल को सुधारने लगेंगे, या फिर जो मैंने कहा वो आप मजा मस्ती करने लगेंगे, डिस्को लगा के आप नाचेंगे क्योंकि मैं कल छः बजे मरने वाला हूँ। क्या करेंगे आप? हाँ, आप गंभीर हो जाएँगे ना, आप सीरियस हो जाएँगे ना, हाँ, आप टीवी बंद कर देंगे, आप मोबाइल साइड में रख देंगे, हाँ, आप खाने पीने का भी नहीं सोचेंगे, बस तौबा करने लग जाएँगे, या खुदा मैं कहीं भी गलत हूँ मुझे माफ़ कर दे। सबको आप सॉरी बोलने लगेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको डर है कि अगर मैं मरने के बाद अगर स्वर्ग में नहीं गया तो एक ही जगह है जो फ्री में मिलती है, वो नरक। उसके लिए कीमत चुकाने की ज़रूरत नहीं है। हालेलुया। और कोई भी व्यक्ति नरक में नहीं जाना चाहता, सबको स्वर्ग में जाना, जाना अच्छा लगता है। हालेलुया। सो याकूब ने अपने चौदह साल बर्बाद कर दिए। सुलेमान, दाऊद का बेटा जो सुलेमान था, उसने सात साल यहोवा का भवन बनाने के लिए और तेरह साल खुद का महल बनाने के लिए उसने लगाया। परमेश्वर का जो भवन था उसको सात साल में बना दिया और उसका खुद का जो रहने का जो महल था उसको बनाने को तेरह साल लगा। कितना? कितना? तो उसने सबसे ज्यादा साल किधर लगाया? अपने भवन को, अपने महल को बनाने में, सजाने में। आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि उनकी जिंदगी का सबसे ज्यादा जो साल है वो अपनी इच्छा पूरी करने में, अपने अरमान, अपने सपने, अपने ख्वाहिश पूरा करने में लगा देते हैं और कुछ ही साल ऐसा रहता है जो प्रभु की सेवा में लगाते हैं। यही बड़े अफसोस की बात है। ये सब जो निष्कर्ष है ये प्रभु एक दिन मरने के बाद निकालेगा कि तू बीस साल मेरी कलीसिया में गया, तू तीस साल मेरे राज में था, लेकिन सिर्फ कुछ ही साल तूने अपनी जिंदगी मेरे लिए जिया, बाकी का तो सारा साल तो अपनी ही जिंदगी अपनी ही मनमानी करता रहा। हालेलुया।
ये जो निष्कर्ष है आप नहीं निकाल सकते, इसको परमेश्वर एक दिन निकालेगा। जिंदगी का जो टोटल है वो आप नहीं, वो परमेश्वर बताएगा। इसलिए हमें बड़े भय के साथ, बड़ी पवित्रता के साथ, बड़ी शुद्धता के साथ हमने हमारा जीवन प्रभु में बिताना है। कोई भरोसा नहीं जिंदगी का, कभी भी हम मर सकते हैं। Hallelujah, hallelujah. और साउल, पुराने करार में जो साउल राजा था, 40 साल परमेश्वर ने उसको इजरायलियों पे राजा के रूप में उसको इस्तेमाल किया। 40 साल साउल जो है इजरायलियों पर 40 साल राजा के रूप में राज किया, लेकिन अंत में खुदकुशी, सुसाइड करके मर गया। आप सोच सकते हैं, 40 साल उसने राजा के रूप में राज किया और उसका अंत कैसे हुआ पता है? सुसाइड करके, खुदकुशी करके मर गया। कई लोग जिंदगी बड़े अच्छे से शुरू करते हैं और जिंदगी कई साल उनके बड़े अच्छे भी रहते हैं, लेकिन कई लोग जिंदगी का जो अंत है बड़ा बुरी तरह करते हैं। पाप में डूबकर, नशे में डूबकर, व्यभिचार में गिरकर, पैसे के लालच में पड़कर। हेलो, कई ऐसे लोग निकलेंगे जिन्होंने अपनी जिंदगी का जो अंत है बहुत बुरी तरह किया, लेकिन शुरुआत बड़े विश्वास से की, शुरुआत बड़े उपवास के साथ की, शुरुआत बड़े प्रार्थना के साथ की, शुरुआत बड़े प्रचार के साथ की, लेकिन जिंदगी का अंत बहुत बुरी तरह खत्म हुआ। और ऐसा कई लोगों का जिंदगी होगा अगर आप सावधान नहीं रहेंगे अपनी जिंदगी को लेकर तो। Hallelujah, hallelujah. सो किसी ने कहा आप कैसे शुरू करते हैं वो इतना मायने नहीं है, आप जिंदगी को खत्म कैसे करते हैं। हाँ, सोचो, आपने अगर आपकी ज़िंदगी बड़े अच्छे से शुरू की, लेकिन लास्ट में शराबी बन के आप ख़त्म हो गए, जुआरी बन के ख़त्म हो गए, व्यभिचार में गिरकर आप ख़त्म हो गए। सुलेमान की ज़िंदगी कैसे ख़त्म हुई पता है? व्यभिचार में गिरकर। दाऊद का बेटा था सुलेमान, बड़े उसने युद्ध जीते, बड़ा राज किया उसने, लेकिन उसकी ज़िंदगी का जो अंत है, ध्यान से सुनो कलीसिया, सुलेमान के ज़िंदगी का जो अंत है वो व्यभिचार में गिरकर ख़त्म हुआ। और उसको याद आया मरने के पहले कि मेरे बाप ने कहा था कि यहोवा का भय मानना और उसकी आज्ञा का पालन करना, यही ज़िंदगी है।
कभी-कभी अच्छी बातें अब समझाओ तो समझ में नहीं आता है, लेकिन मरने का जो आखिरी पल रहता है तब लोगों को समझ में आता है कि मुझे किसी ने कुछ समझाया था। और मरने के एक मिनट पहले अगर आप समझ भी लेते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ज़िंदगी ख़त्म हो गई है। हालेलुया। कई बार माँ बाप लोग बच्चों को उनकी जवानी में समझाते हैं, बेटा ऐसा मत करो, बेटी ऐसा मत करो, लेकिन उनको जवानी छाई रहती है, उनको मस्ती छाई रहती है, और अचानक से ज़िंदगी में जब कुछ हो जाता है तो मरने के, है ना, सांस निकलने के एक मिनट दो मिनट पहले उन्हें बस एक याद आता है, मेरी माँ ने क्या कहा था, मेरे बाप ने क्या कहा था, लेकिन तब बहुत देर हो चुकी रहती है। हालेलुया। इसलिए जब आपको लोग समझाते हैं समझ जाओ, जब आपको डांटते हैं तब सुधर जाओ। सुधरने के मौके बार-बार नहीं मिलते, बिगड़ने के मौके आपको हमेशा मिलेंगे। Hallelujah, hallelujah. बिगाड़ने वाले भी आपको बहुत मिलेंगे, लेकिन समझाने वाले बहुत कम। खुलकर डांटने वाले आपको बहुत कम मिलेंगे, लेकिन चापलूसी करने वाले बहुत मिलेंगे आपको। हालेलुया। और bible में लिखी है, bible में लिखा है कि गुप्त प्रेम से खुली हुई डांट अच्छी है। हाँ, गुप्त प्रेम से खुली हुई डांट अच्छी है। माँ बाप ऐसे होते हैं जो बच्चों से गुप्त प्रेम नहीं करते, उनका प्रेम साफ सीधा सच्चा रहता है और हमेशा गलत चीज़ के लिए बच्चों को डांट देते हैं। हालेलुया। सो साउल ने अपनी ज़िंदगी का जो अंत है आत्महत्या से किया। यहूदा यीशु के साथ साढ़े तीन साल रहकर भी नहीं सुधरा। आप सोच सकते हैं यहूदा किसके साथ था? साक्षात खुदा के साथ था। सुधरा? सुधरा? कभी-कभी लोग कहते हैं कि ये लोग पास्टर के साथ रहकर भी नहीं सुधरते। अरे मैं तो पास्टर हूं, वो तो परमेश्वर था। जब परमेश्वर के साथ रहकर लोग नहीं सुधरते तो मेरे साथ रहकर सुधरेंगे, ये आपको किसने बोल दिया? एक बात बोलूं, सुधरना और बिगड़ना तुम्हारे खुद के हाथ में है। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. इसलिए यहूदा के अंदर जो पाप था, जो पैसे का लालच था, उस लालच में उसने यीशु को बेच दिया। कभी-कभी लोग कहते हैं नहीं मेरे को पैसे का लालच नहीं है, मैं पैसे का लालची नहीं है।
आप सोच रहे ना, यीशु को मालूम है। आप यीशु को जाके पूछो मैं पैसे का लालची हूँ कि नहीं। ऐसा एक महीना कंटिन्यू बोलो, एक हल्की सी आवाज आएगी। शायद आप कहेंगे नहीं नहीं नहीं, ये शैतान बोल रहा है। हालेलुया। किसी ने कहा खुदा की लाठी में आवाज नहीं आती, लेकिन जब मारता है तो कमर टूट जाती है। और खुदा का कहर किसी पे बार बार नहीं बरसता, एक ही बार बरसता है और फिर इंसान जिंदगी भर तरसता है। आज लोग अपनी जिंदगी के साथ खेल रहे, खिलवाड़ कर रहे, परमेश्वर के भय में जीना नहीं चाहते, प्रभु के रास्ते पे चलना नहीं चाहते। कलीसिया को घर बना लिया है, एक, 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 एक सहारा बना लिया है कि भाई हम कलीसिया में आते हैं। पास्टर बना लिया है कोई, हाँ हमारा पास्टर है, लेकिन क्या फ़ायदा आप कलीसिया में रहकर भी आपका कोई पास्टर है, फिर भी अगर आपके अंदर परमेश्वर का डर नहीं है, आपके अंदर कोई सुधार बदलाव नहीं है, क्या फ़ायदा? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. और यीशु मसीह के बाजू में दो चोर थे। कितने चोर? दो चोर थे। एक चोर कहता अगर सच में तू मसीहा है तो खुद को बचा, मुझको बचा। दूसरा चोर कहता है कि तू कैसे बात करता है, हम तो हमारे गुनाहों की सजा पा रहे, पर इसने तो कोई गुनाह नहीं किया। दोनों चोर थे, लेकिन एक चोर अपनी गलती मान रहा है, लेकिन दूसरा चोर क्या कर रहा है? अपनी गलती, अपनी गलती। आप सोच सकते हैं बीच में कौन है? बीच में कौन है? बीच में प्रभु है, इतना पवित्र प्रभु, महिमा से भरा हुआ, अभिषेक से भरा हुआ प्रभु। दोनों चोर उसके बगल में हैं, पर एक को उसकी गलती का, उसके पाप का एहसास हो रहा है, पर एक अभी भी बड़ी-बड़ी बातें कर रहा है। रस्सी तो जल गई लेकिन बल नहीं गया। कई ऐसे भी लोग हैं इस दुनिया में जो अपनी गलतियों को मान लेते हैं, सुधार भी लेते हैं, पर कई ऐसे लोग हैं कि मरते दम तक अपनी गलती कभी नहीं मानते, अपने आप को कभी नहीं सुधारेंगे। वो दुनिया को सुधारने का ठेका लेते हैं। हेलो, आज कई लोग क्यों नहीं सुधरे मालूम है आपको? पता है कई लोग उनकी जिंदगी में क्यों नहीं सुधरे? दूसरे को सुधारने के चक्कर में लोग और भी बिगड़ गए, खुद भी नहीं सुधरे। Hallelujah, hallelujah. अगर सुधारने का इतना बड़ा शौक है तो पहले खुद को सुधार लो।
दुनिया को बाद में सुधारना। Hallelujah, hallelujah. यीशु ने कहा जब तक तू तेरे ही आंख का तिनका नहीं निकालता तो दूसरे का कहाँ से निकालेगा। कई लोग खुद अपनी ज़िंदगी में गलत हैं, खुद पाप में जी रहे हैं। और एक बार प्रभु ने मुझसे कहा कि जो व्यक्ति खुद पाप में डूबा है वो दूसरे को पापों से बाहर क्या निकालेगा। जो व्यक्ति खुद ही सच्चाई पे नहीं चल रहा है तो दूसरे को सच्चाई की राह पर कहाँ से लाएगा। हालेलुया। अपने आप को सच्चा बनाओ। यरूशलेम के मंदिर में जब यीशु मसीह अंदर गया, हालेलुया, मत्ती सिर्फ सुन लो, खोलो मत, मत्ती 21 का 12 से 15 जो है कि यीशु मसीह मंदिर के अंदर गया। और उसके पहले और एक वचन हग्गै की पुस्तक पहला अध्याय का 2 से 11 कि मेरा भवन उजाड़ पड़ा है। हालेलुया, मेरा भवन उजाड़ पड़ा है। आज परमेश्वर का भवन क्या है आप बताओ। आप हैं परमेश्वर का भवन और प्रभु कह रहा मेरा भवन उजाड़ पड़ा है, मेरे लोगों की जिंदगियां बेकार हो गई है, बिगड़ गई है मेरे लोगों की। Hallelujah, hallelujah. और लिखा पहाड़ पे चढ़ जाओ, वहां से लकड़ी लेकर आओ और मेरे भवन को बनाओ। मूसा जब पहाड़ पे गया, उसने वहां से परमेश्वर के वचनों को लेकर आया और वो जिन वचनों को वो लेकर आया वो वचन परमेश्वर ने उसे दिया था कि मेरे लोगों की जिंदगी ऐसी हो, उन्हें ऐसा बताना और सिखाना। कितना अच्छा पास्टर परमेश्वर ने इजरायलियों को दिया था। हाँ, फिर भी इजरायली लोग नहीं सुधरे। चालीस चालीस दिन, चालीस दिन चालीस रात, दो बार मूसा ने उपवास प्रार्थना किया, ना कुछ खाया ना कुछ पिया। किसके लिए? इजरायलियों के लिए, परमेश्वर के लोगों के लिए। फिर भी उनके बीच में व्यभिचार होता था, फिर भी उनके बीच में लोग मस्ती और रंगरलियां और अय्याशी और धतिंगड़ी करते थे। परमेश्वर का डर नहीं था। कितनी बार परमेश्वर क्रोधित होकर उसने उसके लोगों को नाश करना चाहा, लेकिन मूसा की प्रार्थना की वजह से परमेश्वर बार बार उनको छोड़ देता था। आपको पता है आज कलीसियाओं में जो कलीसिया के लोगों का नाश होना चाहिए नहीं होता है, पता है क्यों?
हाँ, क्यों आज विश्वासी लोग पाप करके, चोरी करके, झूठ बोल के, व्यभिचार करके, अपनी प्यास बुझा के, हवस बुझा के भी, शराब पी के भी आज विश्वासी लोग क्यों नहीं मरते पता है? क्योंकि उस कलीसिया का जो अगुआ रहता है ना, वो परमेश्वर के पास रोते रहता है। वो कहता है परमेश्वर ये भेड़ें तूने मुझे दी है, प्रभु इन्हें नाश ना करना, प्रभु इन पे दया करना, इनके पापों के लिए मैं क्षमा माँगता हूं। और कई लोगों को लगता है मैं क्यों जिंदा हूं, मैं क्यों जिंदा हूं। आप में से बहुत सारे लोगों को मर जाना चाहिए था, लेकिन आप नहीं मरे क्योंकि तुम्हारे अगुवे की प्रार्थना की वजह से। नहीं तो जो दंड आप पर आना चाहिए था वो कब का आ गया होता। आपके पढ़ाई, आपकी पढ़ाई आपको नहीं बचाती है, आपकी होशियारी आपको नहीं बचाती, आपकी खूबसूरती आपको नहीं बचाती है, आपकी यारी दोस्ती आपको नहीं बचाती है। तुम्हारे अगुवे की जो दुआ है वो तुम्हें बचाती है। Hallelujah, hallelujah. आप पढ़ो bible को, कितनी बार परमेश्वर भड़क गया, मैं इनको नाश कर दूँगा, मैं इनको नाश कर दूँगा, इनको मैंने गुलामी से निकाला फिर भी इनकी मस्ती नहीं गई। आज लोगों की हस्ती खत्म हो जा रही लेकिन मस्ती नहीं खत्म हो रही। और 40 साल इजरायली जंगल में घूम घूम के, घूम घूम के मर गए। परमेश्वर जिस देश में लेके जाना चाहता था नहीं जा सके। आपको पता है परमेश्वर आप सबको कहाँ लेके जाना चाहता है? स्वर्ग में। कहाँ? स्वर्ग में। अगर इजरायलियों के जैसे जिंदगी हमारी भी रही ना, तो 40 क्या 50 साल ghatkopar की कलीसिया में आते रहो या और कहीं आप कलीसिया में जाते रहो, कलीसिया में जा जाके लोग मर जा रहे, लेकिन स्वर्ग उनको नहीं मिल रहा है, क्योंकि अंदर से जिंदगी ऐसी है ना। यीशु मसीह ने सदूकी फरीसियों को डांटा, कहा तुम लोग बाहर से बड़े अच्छे दिखते हो, लेकिन तुम लोग कफन में अंदर से सड़ी हुई लाश के जैसी जिंदगी तुम्हारी है। कई लोग हैं ना, मैं सच्चाई कह रहा हूँ, बाहर से बड़े खूबसूरत, बड़े हसीन लगते हैं, ऐसा लगता है कोई फरिश्ता आ गया, ऐसा लगता है कोई आसमान से परी आ गई है, हाँ, कलीसियाओं में ऐसे लोग होते हैं। मैं किसी खूबसूरती के खिलाफ नहीं हूं, क्योंकि हम भी खूबसूरत हैं। हम खूबसूरती के खिलाफ नहीं, मेरी बीवी खूबसूरत है, मेरे बच्चे खूबसूरत हैं। मैं खूबसूरती के खिलाफ नहीं, लेकिन मैं आपको कहना क्या चाहता हूं, कहीं सदूकी फरीसी के जैसे तो हम भी जिंदगी नहीं जी रहे कि बाहर से बड़ा अच्छा कपड़ा पहनते, बड़े खूबसूरत लगते हैं, बड़े हसीन लगते हैं, बड़ी अच्छी पर्सनैलिटी है, बड़ा अच्छा नॉलेज है, जान पहचान है, लेकिन अंदर से सड़ी हुई लहास के जैसे, झूठ से भरे हैं, लालच से भरे हैं, व्यभिचार से भरे हैं, शरीर के अभिलाषा, संसार की संसारिकता से भरे हुए हैं। प्रभु का डर नहीं है, गंदी चीज़ें देखते रहते हैं, गंदी बातें बोलते रहते हैं, छुप के गंदी हरकत करते रहते हैं, अंदर से सड़ी हुई लाश के जैसे, लेकिन बाहर से बड़े खूबसूरत। हालेलुया। आपको पता है बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री, वहाँ की सारी हस्तियाँ बड़ी हसीन लगती हैं, लेकिन उनके अंदर की ज़िंदगी वो जानते हैं और खुदा जानता है। बिना गलत किए कोई भी फिल्म इंडस्ट्री में नहीं रह सकता। वो एक ऐसा दलदल है जिसमें सबको धंसना ही पड़ता है, और जो धंसना नहीं चाहता उसको बाहर कर दिया जाता है। तो हमारी खूबसूरती हमें नहीं बचाएगी, हमारा एजुकेशन हमें नहीं बचाएगा, हमारी जान पहचान हमें नहीं बचाएगी, ना ही हमारे घर वाले हमें बचाएंगे। आपका अच्छा स्वभाव, आपकी अच्छी चाल, आपके अंदर की पवित्रता, आपके अंदर की ईमानदारी, आपके अंदर की सच्चाई एक दिन आपको प्रभु से बचाएगी। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सो यीशु के बाजू में दो चोर थे, एक ने अपनी गलती मान ली। आज परमेश्वर ऐसे लोगों को ढूंढ रहा है कि कौन अपनी गलती माने, खुद को सुधार ले और मेरे लिए ज़िंदगी जिए। हाँ, आज तो ऐसे लोग मिलते ही नहीं है कि हाँ प्रभु मैंने, मेरी गलती हो गई, मैं ही गुनहगार हूँ, मैंने ही गलती किया, मैंने ही ऐसा सब हरकत किया। आज ऐसे लोग नज़र नहीं आते। आज तो आदम और हव्वा के जैसे लोग नज़र आते हैं। आदम को पूछा क्यों खाया, बोलता औरत ने बोला। औरत को पूछा तू क्यों खाई, बोलती है सांप ने बोला। तीनों भूल गए कि खुदा ने क्या बोला। लिखा है दोष मत लगाओ ताकि तुम पर भी दोष ना लगाया जाए। Hallelujah, hallelujah. जिंदगी में याद रखना, अगर आपको स्वर्ग जाना है, परमेश्वर के न्याय से, दंड से बचना है, हमेशा जहां भी आप गलत हैं वहाँ अपने आप को सुधारना, चाहे अपने कंपनी के बॉस के प्रति, चाहे आपके अपने माँ बाप के प्रति, चाहे आप अपने कलीसिया के अगुए और उसकी पत्नी के प्रति, या अन्य और किसी के प्रति आप जहाँ कहीं भी गलत हैं, अपनी गलती को मानो, उसको कबूलो और सुधारो। कभी-कभी कुछ लोग कहते हैं सॉरी, क्यों बोला मालूम ही नहीं, नो डेफिनेशन। कभी-कभी कुछ लोग बोलते हैं खाओगे, क्या खिला रहे वो बोलने रहे, खाओगे, हाँ बहुत भूख लगी है, इसको एक वड़ा पाव दे दो। अगर पहले मालूम होता तो मैं बोलता नहीं चाहिए, वो तो मैं रोड पे भी खा सकता हूँ। हमेशा आपकी माफी हमेशा क्लियर होनी चाहिए, उसका डेफिनेशन हमेशा राइट होना चाहिए कि क्यों माफी मांग रहे, किस लिए। और कभी जिंदगी में कोई तुमको सॉरी बोलता, पहला उसको पूछो भाई किस लिए, नहीं जो कुछ हुआ, क्या हुआ वो भी बता, जो कुछ हुआ, जो कुछ हुआ, क्या हुआ, याद है ना, तब तो सॉरी बोल रहे ना। You have to clarify. अगर मैं प्रभु के सामने जाके कहूं प्रभु मुझे माफ करो, प्रभु कहेगा बेटा किस बात के लिए, जो कुछ भी। प्रभु कहेगा क्या जो कुछ भी, किस बात का तू पश्चाताप कर रहा है वो तो मुझे क्लियर कर। नहीं प्रभु मैंने झूठ बोला, नहीं प्रभु मैंने शराब पिया, प्रभु मैंने गंदी बातें की, प्रभु मैंने व्यभिचार किया, प्रभु मैंने चोरी की। हाँ, क्लैरिफाई करो, तब माफी मिलती है। अगर आप जाके कहोगे गवर्नमेंट को मुझे टैक्स भरना है, वो पहला पूछेगा किस पैसे का और कितना पैसे का, वो पैसा कहाँ से आया। पहला टैक्स वो तुरंत नहीं लेंगे, पहला आपका डिटेल लेंगे, तब जाके आपका टैक्स एक्सेप्ट होता है। तो जब कभी प्रभु से माफ़ी मांगो तो क्लियर करो कि किस बात के लिए। किसी को सॉरी बोलते हो पहला उसको क्लैरिफाई करो, क्लियर करो कि फलाना फलाना इस बात के लिए। हाँ, सॉरी का हरी भरी नहीं चाहिए। कुछ लोगों का सॉरी हरी भरी रहता है, सॉरी सॉरी सॉरी, कुछ जगह सॉरी सॉरी।
Will not accept your sorry. हरा भरा कबाब मिलता है, खा लो, हरी भरी का सॉरी नहीं चलता है। हालेलुया। लोगों को सॉरी का मतलब ही नहीं मालूम है। सॉरी बोलते समय तुमको पहला तुम्हारा गलती का रियलाइज होना चाहिए, दूसरा वो चीज़ सामने वाले को क्लैरिफाई करना चाहिए, तब जाके ये मैटर ख़त्म होता है, नहीं तो ये अधूरा है। Hallelujah, hallelujah. मैं जल्दी से थोड़ा सा बोल के मैं ख़त्म कर रहा हूँ, ध्यान से सुनो। परमेश्वर ने कहा मेरा भवन उजाड़ पड़ा है। कलीसिया, आज दुनिया नहीं बिगड़ी, लोगों की ज़िंदगी बिगड़ी है। आज हमारे बात करने के तरीके बिगड़ गए हैं, लोगों की नीयत खराब हो गई है, लोगों का हृदय खराब हो गया है, लोगों की चाल बिगड़ गई है। आज इस दुनिया में पता है क्या बिगड़ा है? इंसान का जीवन, उसका स्वभाव, उसकी चाल बिगड़ी है। और हम लोग विश्वासी लोग, याद रखो, हम लोग स्वर्गदूत नहीं है, हम भी इंसान ही हैं। और दु-, मैं तो एक बात कहूँ, दुनिया से ज़्यादा हमको सुधरने की ज़रूरत है। मैंने कहा दुनिया से ज़्यादा हमको सुधरने की ज़रूरत है, क्योंकि हमने सच्चाई को जाना है, हमने प्रभु को चखा है। Hallelujah, hallelujah. दुनिया से ज़्यादा हम लोगों को सुधरने और संवरने की बड़ी ज़रूरत है। प्रभु ने क्या कहा? मेरा भवन। परमेश्वर ने ये नहीं कहा कि संसार का भवन, परमेश्वर ने कहा मेरा भवन, मेरे लोगों की ज़िंदगी उजाड़ पड़ी है और हर कोई अपने अपने घर को भागा चला जा रहा है। आज लोग अपना सपना, अपनी इच्छा, अपने अरमान को पूरा करने में लगे, अपनी अभिलाषा को पूरा करने में लगे। कोई नहीं सोचता कि मैं प्रभु का भवन हूँ, मैंने अपने आप को शुद्ध करना है, साफ करना है, पवित्र करना है, मैंने हर एक बुरी चीज़, गलत चीज़, गंदी चीज़ मैंने छोड़ देना है, मैंने मेरे जीवन को सुधारना है, मैंने संवारना है। हाँ, ऐसे ऐसे इरादे नहीं रहते सबके। हालेलुया। ऐसे इरादे नहीं रहते सबके। जब यीशु मसीह मंदिर के अंदर गया, उसने मंदिर के अंदर क्या देखा? वो मंदिर किसका था? परमेश्वर का। लेकिन मंदिर के अंदर पूरा व्यापार और काला बाजारी चल रहा था। यीशु मसीह ने कहा कि तुमने मेरे पिता के भवन को, मेरे पिता के घर को डाकुओं का अड्डा बना डाला है। आज परमेश्वर के लोगों का जीवन पाप से भरा हुआ है, व्यभिचार से, झूठ से। कई लोग आज भी व्हाट्सएप में, फेसबुक में, यूट्यूब में आज, आज भी लोग गंदी तस्वीर देखते हैं, गंदे वीडियो देखते हैं।
दूसरे को गंदी नजर से देखते हैं। परमेश्वर कहता है मेरा भवन उजाड़ पड़ा है। यरूशलेम का मंदिर जिसको पूरी तरह से लोगों ने व्यापार बना, वहां पे व्यापार चल रहा था, जहां की परमेश्वर की आराधना होनी चाहिए थी, जहां की परमेश्वर की महिमा होनी चाहिए थी, जहां प्रभु के वचन का प्रचार होना चाहिए था, वहां पे क्या हो रहा था? व्यभिचार, कालाबाजारी। और यीशु मसीह देख के बहुत क्रोधित हुआ। Hallelujah, hallelujah. सो सबसे पहला यीशु मसीह ने क्या किया मंदिर के अंदर? क्या किया? मंदिर में जाने के पहले उसने कई घंटा परमेश्वर के साथ बिताए, उसने काफी समय तक उसने प्रेयर किया, और प्रेयर करने के बाद यीशु मसीह मंदिर के अंदर गया और उसने प्यूरिटी को लेकर आया, शुद्धता को लेकर आया। कई लोग कहते हैं पास्टर मैं बहुत सोचता हूं छोड़ दूं, छोड़ दूं, छोड़ दूं, छोड़ दूं, लेकिन मुझसे नहीं होता, मैं बार बार मैं पाप में गिरता हूं। पता है क्यों? क्योंकि आपकी प्रार्थना बहुत कम है। यीशु ने कहा कि प्रार्थना करो ताकि तुम पाप की परीक्षा में ना गिरो। हालेलुया। आपकी प्रार्थना इतनी ऊंची होनी चाहिए, आपकी प्रार्थना इतनी पावरफुल, इतनी इफेक्टिव होना चाहिए कि तुम्हारे सामने अगर पाप मंडराए तो आप पाप में ना गिरे। हालेलुया। आज लोगों की प्रार्थना ही जो है वो बहुत हल्की है, बड़ी सस्ती प्रार्थना हो रही है, प्रार्थना में दम नहीं है लोगों के। Hallelujah, hallelujah. सो आप अपनी प्रार्थना के जीवन को बढ़ाओ। कितना आप नाचते हैं, कितना गाते हैं, कितना बजाते हैं, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। कितना आप नाचते हैं, गाते हैं, बजाते हैं, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। आप परमेश्वर के साथ कितना समय बिताते हैं और उसकी नज़र में कैसी ज़िंदगी बिताते हैं, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Hallelujah, hallelujah. एक बात बोलूं, बोलूं, सच्चाई बोल दूं थोड़े समय में। कई लोग यीशु का गाना कान में एयरफोन डाल के सुनते रहते हैं, यीशु गाने पे नाचेंगे लेकिन यीशु के साथ प्रार्थना नहीं करते। ऐसा लगता है बड़ा आशिक है, और गाना भी गाते हैं आशिक तेरा।
लेकिन यीशु के साथ आधा घंटा भी समय नहीं बिताते, आधा घंटा भी bible नहीं पढ़ते, लेकिन यीशु के लिए गा रहे, यीशु के लिए नाच रहे, क्या फायदा? हाँ, कभी-कभी मेरे घर में ना बच्चे लोग यीशु मसीह गाना लगा के बहुत नाचते। मैंने कहा बेटा बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, चलो अभी एक घंटा प्रार्थना करो, दो चैप्टर bible पढ़ो। मैंने कहा बेटा यीशु के गाने पे नाच के कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मारोगे, पहला परमेश्वर के साथ अपने रिश्ते को सही और सीधा करो। सो उनको मैं एक घंटा प्रार्थना में बिठाता हूँ मेरे बच्चों को, और दो चैप्टर bible पढ़ने बोलता हूँ। फिर जाओ, जितना यीशु गाना लगा के नाचना है नाचो, और जितना गाना है गाओ। हाँ, ये सच्चाई है। कई लोग वचन बराबर आके सुनेंगे लेकिन घर में वचन पढ़ते नहीं है। यूट्यूब पे लगा लगा के सुनेंगे, पूरी दुनिया में ये सेवक वो सेवक वो सेवक सबका वचन सुनेंगे। ज्ञान चाहिए, ज्ञान। परमेश्वर पे ध्यान ही नहीं है, ज्ञान चाहिए। ज्ञान बटोर रहे, एक दिन अंतर ध्यान हो जाएँगे। आप अगर किसी भी पास्टर का वचन आप यूट्यूब पे नहीं सुनेंगे तो आप गुनहगार नहीं है, लेकिन अगर आप bible नहीं पढ़ते तो आप गुनहगार हैं। Hallelujah, hallelujah. अगर आप यीशु का गाना जिंदगी भर कभी नहीं सुने तो आप गुनहगार नहीं है, लेकिन अगर आपने उसकी आराधना नहीं की तो आप गुनहगार हैं। यीशु का गाना सुनना बड़ी बात नहीं है, यीशु के गाने पे ठुमका लगाना कोई बड़ी बात नहीं है। यीशु की आराधना करो, यीशु से प्यार करो, वो बड़ी बात है। यीशु मसीह का जीवन में प्रेयर था, उसने मंदिर में प्योरिटी को लेकर आया, उसके बाद वहाँ पे उसने लोगों को चंगा किया, परमेश्वर का पावर आ गया, और उसके बाद लिखा है कि बच्चों ने परमेश्वर की स्तुति की। सो आज हमारे जीवन में प्रेयर होना चाहिए, प्योरिटी होना चाहिए, पावर होना चाहिए और फिर प्रेस होना चाहिए। हालेलुया। बिना प्रेयर के आप प्योरिटी को नहीं ला सकते आपके जीवन में। अगर आप शुद्ध जीवन जीना चाहते हो, पवित्र जीवन, ईमानदारी का जीवन अगर आप सच में जीना चाहते हो तो आपको घंटों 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 प्रेयर में बैठना पड़ेगा। वचनों के साथ आपको काफ़ी समय बिताना पड़ेगा, तब जाके आपके जीवन में प्योरिटी नाम की, शुद्धता नाम की चीज आएगी। और शुद्धता आने के बाद ही आपके पास असली पावर आएगा, और तब तुम कहीं भी निकल पड़ोगे, चमत्कारों के ढेर लग जाएँगे। हालेलुया। और लोग परमेश्वर की स्तुति करने लगेंगे। Hallelujah, hallelujah. मैं खत्म कर रहा हूं कलीसिया इस बात को आपसे कह के कि आज अपने जीवन को सुधारने में मेहनत करो।
लोगों से पकड़ पकड़ के पूछो, नहीं पूछ सकते प्रभु से रोज बोलो, प्रभु मैं कहाँ गलत हूँ, तू मुझे बता, मैं खुद को सुधारने को तैयार हूँ, मैं बदलने को तैयार हूँ। Hallelujah, hallelujah. क्या फायदा इतना साल प्रभु में रहकर भी अगर हमारे अंदर से पाप नहीं जा रहा है, व्यभिचार नहीं जा रहा है, झूठ बोलने की आदत नहीं जा रही है, बेईमानी करके पैसा कमाने की आदत नहीं जा रही है। bible में लिखा है, परमेश्वर जो लोग तुझसे दूर चले जाते वे नाश हो जाते, लेकिन तेरे करीब रहना यही मेरे लिए भला है। तेरे करीब रहना, तेरे सानिध्य में रहना, तेरे कलीसिया में बने रहना मेरे लिए भला है। तीन चीज जिंदगी में कभी नहीं छोड़ना, नहीं तो बहुत पछताओगे, बहुत। बता दो कौन सी तीन चीज? कभी जिंदगी में कुछ भी क्यों ना हो, परमेश्वर को नहीं छोड़ना। रोड पे अगर आके भीख मांगने की नौबत आई तो भी परमेश्वर को नहीं छोड़ना, क्योंकि वो रोड के भिखारी को भी बादशाह बनाने की ताकत रखता है। जिंदगी में कभी भी कुछ भी क्यों ना हो, लुट जाओ, गल जाओ, जल जाओ, बह जाओ, घर में सब लाइन से मर जाए तो भी कभी परमेश्वर को नहीं छोड़ना। पता नहीं ये कई लोगों के लिए चेतावनी है, क्योंकि आपका मन परमेश्वर से दूर जा रहा है। I don't know, मुझे नहीं पता वो कौन है, पर ये किसी के लिए तो निकला है। आप की जिंदगी में कुछ भी क्यों ना हो जाए, कुछ भी क्यों ना हो जाए, परमेश्वर को कभी नहीं छोड़ना। दूसरी चीज, जिंदगी में कुछ भी हो जाए, जो पास्टर परमेश्वर ने तुम्हें दिया है उसको कभी बदली मत करना। तीसरा, परमेश्वर ने जिस कलीसिया में तुमको रखा है वो कलीसिया कभी नहीं छोड़ना। परमेश्वर, परमेश्वर का दिया हुआ दास पास्टर को और प्रभु ने जो कलीसिया आपको दी है, तीन चीज जिंदगी में कभी भी कुछ भी क्यों ना हो, कभी नहीं छोड़ना। Never, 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 never. मैंने मेरी जिंदगी में यही चीज किया है 19 साल से। ना मैंने परमेश्वर को छोड़ा, ना मेरे पास्टर को छोड़ा, ना ही मैंने परमेश्वर ने जिस कलीसिया में रखा है उस कलीसिया को छोड़ा। भले कलीसिया के लोगों ने मेरा दिल तोड़ा, भले मेरे पास्टर ने बहुत कुछ मुझे बोला, डांटा, मेरी गलतियों के लिए करेक्ट किया, भले परमेश्वर ने मुझे बहुत पीस डाला मेरी जिंदगी में, लेकिन मैंने परमेश्वर को, मेरे पास्टर को और परमेश्वर के दी हुई कलीसिया को मैंने आज तक प्रभु के अनुग्रह से मैंने नहीं छोड़ा।
और ये सिलसिला आगे भी बना रहेगा। आपका क्या मुझे नहीं पता। बहुत सारे लोग छुई मुई होते हैं। कुछ जिंदगी में हो गया काय का प्रभु, कुछ जिंदगी में हो गया वो पास्टर सही नहीं है, और कुछ जिंदगी में हो गया एक कलीसिया बराबर नहीं। लोग खुद बराबर नहीं रहते, खुद को सुधारते नहीं है। चोर के जैसे लोग होते हैं कि यीशु मसीह को भी बिल फाड़ देते हैं, लेकिन खुद के दिल में क्या है वो नहीं निकालते, यीशु मसीह के ऊपर बिल फाड़ते हैं कि तू मसीह आए तो खुद को बचा, मुझे बचा। हालेलुया। अच्छे लोग जो होते हैं अपने मन में अच्छी बातें रखते हैं, और ज़िंदगी में, विश्वासी जीवन में ये बुनियादी बात है, सबसे अच्छी बात कि कभी भी परमेश्वर को ना छोड़ना, ना पास्टर को छोड़ना, ना कलीसिया छोड़ना। मैं आपको लिख के देता हूं कि अगर तीन चीज़ तुम नहीं छोड़ोगे कभी भी तुम खुदा से दूर नहीं जाओगे, नेवर। और जो कुछ भी तुमने खोया है, पाप में गिरे हो, गलती में, फिर से तुम उभर के आओगे। हालेलुया। फिर से आप उभर जाओगे। अभी तक आप डूबे रहे, लेकिन अब आप उभर जाओगे, अब पेट भर रोटी खाओगे। Hallelujah, hallelujah. अब कोई मुर्दा लेकर आपको चलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब जिंदगी आपका इंतजार कर रही है। हालेलुया।